तो गाइस आप फाइनली देख सकते हो कि मेरा रीजन चेंज हो चुका है, ब्राज़ील सर्वर के अंदर मैं आ चुका हूँ बिना वीपीएन यूज़ करे, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप ServerChange कर सकते हो विदाउट एनी वीपीएन, किसी भी सर्वर के अंदर जा सकते हो, और बेस्ट वीपीएन के बारे में बताने वाला हूँ जो सबसे बेस्ट सर्वर्स हैं, और बताऊंगा कि उनके रिवॉर्ड्स क्या हैं और बेनिफिट्स क्या हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि वीपीएन चेंज करने से क्या आपका अकाउंट बैन हो जाएगा या फिर जो आपकी मेन आईडी है वो चली जाएगी। तो गाइस बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि और ऐसी वीडियोज़ आती रहेंगी। तो गाइस यार अगर आप लोगों को FreeFire के अंदर बहुत सारे डायमंड्स चाहिए विदाउट एनी रिडीम कोड या फिर पेटीएम, तो मैं आपको बता दूं आप लोगों के लिए एक बेस्ट एप्लीकेशन है मेरे पास, ROOTER APP लिंक, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, ठीक है। तो उसके अंदर सिंपली बस मिशन कंप्लीट करने पड़ते हैं, फिर आपको कूपन्स के अंदर जाना और वहाँ पर रिडीम का ऑप्शन मिल जाएगा। डीजे आलोक कैरेक्टर ले सकते हो और हर एक टॉपअप इवेंट भी कंप्लीट कर सकते हो। तो उसको जो है एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना, सिर्फ मोबाइल नंबर से साइनअप करना है और फिर आप जो है ई स्पोर्ट भी प्ले कर सकते हो फ्री में, और फिर आप विन कर सकते हो डायमंड्स और टॉपअप। तो गाइस यार अगर आप लोगों को सर्वर अपना चेंज करना है तो सबसे पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो कि मैं एक अकाउंट के अंदर आ चुका हूँ जो इंडिया सर्वर का है। तो सबसे पहले सेटिंग्स के अंदर आके ना लैंग्वेज पे क्लिक कर देना। तो अगर आप लोग जो है इंडोनेशिया पे क्लिक करोगे तो इंडोनेशिया सर्वर में जा सकते हो। अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो ब्राज़ील सर्वर में जा सकते हो। ये शायद कोरिया रीजन के लिए, फिर ये यूरोप रीजन के लिए, और ये जो है ना इसके नीचे वाला ये वाला ये मीना सर्वर के लिए है, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे ServerChange किया जाता है। वैसे आप लोगों को ServerChange करने से पहले मैं ये बता दूँ कि BestServer FreeFire के कौन से हैं। तो सबसे तीन टॉप सबसे BestServer आपको बता दूँ मैं। तो सबसे पहला है हमारा इंडोनेशिया सर्वर, सेकंड सर्वर है हमारा ब्राज़ील सर्वर, और थर्ड सर्वर है हमारा मीना सर्वर, ठीक है। तो ये तीन सर्वर FreeFire के सबसे BestServer हैं। तो अभी मैं आपको बता दूं कि सर्वर जो है ना इवेंट्स पे डिपेंड करते हैं। तो अगर आप जिसमें सबसे बेस्ट इवेंट चल रहे हो ना वही ServerChange करना। तो अभी के लिए सबसे BestServer मैं आपको बता दूं इंडोनेशिया सर्वर है, इसलिए मैं आपको इंडोनेशिया ServerChange कर। भाई यार मैं आप लोगों को बता दूं कि आपका जो सर्वर है ना वो दो तरीक़ों से चेंज हो सकता है, एक होता है विद वीपीएन और एक होता है विदाउट वीपीएन। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि विद वीपीएन के अंदर आप लोगों को एक न्यू एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी और हो सकता है कि वो पेड एप्लीकेशन हो। इसके अलावा आप लोगों का फ्री का डेटा जाएगा डेली का, और मैं आपको बता दूं कि आप लोगों का ना क्लियर डेटा करोगे तो पूरा गेम डेटा भी चला जाएगा। लेकिन विदाउट वीपीएन एक ऐसी ट्रिक है जो सबसे बेस्ट ट्रिक है। इसके अंदर आपको इंडोनेशिया और ब्राज़ील सर्वर दोनों मिल जाएंगे और कोई डेटा नहीं जाएगा, ना क्लियर डेटा करना। तो मैं आपको विदाउट वीपीएन ट्रिक बता दूँ। गाइस चेंज करने के लिए सबसे पहला स्टेप है सेटिंग्स के अंदर आ जाना, उसके बाद लैंग्वेज के अंदर आ जाना, उसके बाद इंडोनेशिया पे क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे ही आप इंडोनेशिया पे क्लिक कर दो तो कंफर्म कर देना। अभी आप मेरा रीजन देख सकते हो इंडिया है। अभी क्या करना है, आपको गेम क्विट कर देना है। यहाँ से जैसे ही गेम क्विट कर दोगे दोबारा से जो है ना अपना गेम ओपन कर लेना। तो जैसे ही अपना गेम ओपन करोगे तो आपको चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। तो अभी जो है ना मैं आपको चेंजेस दिखा देता हूँ। तो गाइस यार मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आप यहाँ पर देख सकते होगे कि मेरा रीजन तो इंडिया है, लेकिन जैसे ही आपने नीचे देखा होगा तो मेरी लैंग्वेज इंडोनेशियन हो चुकी है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले ना अपना अकाउंट लॉग आउट कर देना। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जब आपका जैसे ही ServerChange होगा ना तो आपको पिंग्स प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, 200 या 300 की पिंग्स आपको आएंगी। लेकिन अगर आपका इंटरनेट अच्छा होगा तो आपको पिंग्स जो है कम देखने को मिल सकती हैं। तो आप लोग जो अपना इंटरनेट अच्छा रखना, तभी आप अच्छे से गेम प्ले कर पाओगे दूसरे सर्वर। तो गाइस लैंग्वेज चेंज करने के बाद आप लोगों को ना अपना अकाउंट लॉग आउट कर देना है और अब आपको क्या करना है, एकदम न्यू ब्रांड न्यू अकाउंट बना लेना है, ठीक है। एकदम न्यू होना चाहिए, मतलब कभी उसमें लॉगिन नहीं होना चाहिए। तो गेस्ट का बना सकते हो, फेसबुक का बना सकते हो, गूगल का या फिर ट्विटर का, बस न्यू होना चाहिए, कभी लॉगिन नहीं होना चाहिए उसके अंदर, ठीक है। और कभी गेम प्ले भी नहीं हुआ होना चाहिए। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मेरे पास एक न्यू ट्विटर का अकाउंट है, तो ट्विटर से जो है मैं जल्दी से लॉगिन करके दिखाता हूँ और ServerChange कर दे। जैसे ही मैंने अपना अकाउंट लॉगिन कर लिया, एकदम ब्रांड न्यू अकाउंट, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसके अंदर कोई भी रीजन नहीं आ रहा, मतलब पता चलता है एकदम न्यू अकाउंट है, कभी लॉगिन नहीं किया। तो जैसे ही मैं इसको ओपन करूँगा तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसके अंदर ये पूछेगा कि आपको कौन सा रीजन सिलेक्ट करना है। अगर आपको इंडिया में प्ले करना है, इंडोनेशिया में नहीं करना, तो फिर आप इंडिया में क्लिक कर देना, ठीक है। और अगर आपको ServerChange करना है तो आपको इंडोनेशिया पे क्लिक कर देना है। मुझे जो है ना ServerChange करना है, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं जो है ना इसको इंडोनेशिया पे क्लिक करके ओके पे दबा दूंगा। तो अभी देखो ServerChange हो जाएगा। कंफर्म पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तब आप देखना कि ServerChange, और सर्वर जो है मेरा चेंज हो चुका है Indonesia server without any VPN। तो आपको मैं दिखा देता हूँ कि रीजन आप देख सकते हो इंडोनेशिया हो चुका है। तो सबसे पहले मैं आपको इसके बेनिफिट्स बता देता हूँ कि क्या बेनिफिट्स होते हैं। तो जैसे ही आप ServerChange कर लोगे ना, BestServer के अंदर चले जाओगे तो आपको FreeRewards देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं दूसरे सर्वर की मिस्ट्री शॉप प्ले कर सकता हूँ। ऐसे ही मैं ना यहाँ पे फ्री में कस्टम रूम कार्ड्स ले सकता हूँ और कोई से भी रिवॉर्ड्स ले सकता हूँ फ्री में, जैसे कि मैं इसको क्लेम कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो है ना ServerChange करने के बेनिफिट्स होते हैं कि आप लोगों को दूसरे सर्वर के भी FreeRewards मिल जाते हैं। जैसा कि मुझे यहाँ पे पेट की स्किन, एक पेट और एक कैरेक्टर फ्री मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लाइव प्रूफ देख सकते हो। तो ये टोकन्स मिल रहे हैं। ये जो है इंडोनेशिया सर्वर है, ये अभी के लिए सबसे बेस्ट है। और आपको बता दूं यही थी ServerChange की पूरी वीडियो विदाउट VPN। अगर आपको समझ नहीं आया तो आप दोबारा से कमेंट करना, मैं एक और न्यू वीडियो बना दूँ।